दोस्तों, जब आप किसी भी बड़े shop या बिजनेस को जो है गूगल पे सर्च करते होंगे तो आपने एक बात नोटिस किया होगा, उस shop या बिजनेस का जो है लोकेशन गूगल के सर्च इंजन रिजल्ट पेज पे शो होता है। अगर आप भी अपनी shop या अपने घर का लोकेशन गूगल के map पे ऐड करना चाहते हो तो आज की इस वीडियो में आप लास्ट तक बने रहिए, आपको सारा इन्फॉर्मेशन ए टू जेड जो है इस वीडियो में मिल जाएगा। सो दोस्तों, हम वीडियो स्टार्ट करें उनसे पहले चैनल पे पहली बार आए हैं चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन को जरूर प्रेस कीजिएगा। साथ ही आप हमें सोशल मीडिया पे फॉलो कर सकते हैं, लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। सो कोई भी बड़े shop या किसी भी छोटे बिजनेस या बड़े बिजनेस को google map पे ऐड करने के लिए आपको कुछ स्टेपों से जो है गुजरना होता है। हर स्टेप को यहाँ पे जो है हम वन बाय वन डिस्कस करने वाले हैं। सो google map पे हम अपने बिजनेस या shop को रखना चाहते हैं, वहाँ पे डालना चाहते हैं, तो हमको जो है गूगल माई बिजनेस के थ्रू ये सारा प्रोसेस करना होता है। इसलिए हम सबसे पहले ये समझते हैं कि गूगल माई बिजनेस होता क्या है। गूगल माई बिजनेस एक वेबसाइट है जो कि गूगल के द्वारा प्रोवाइड किया गया है। यहाँ पे जो है हम अपनी shop, बिजनेस या घर का लोकेशन जो है google map पे ऐड कर सकते हैं। google map एक फ्री और इजी टूल है जिसके द्वारा हम अपनी बिजनेस और ऑर्गेनाइजेशन को गूगल पे जो है ऑनलाइन मैनेज कर सकते हैं। मतलब कि google map और सर्च इंजन पे जो है हम अपने बिजनेस के लोकेशन को शो करवा सकते हैं। बहुत सारे लोगों का सवाल रहता है कि google map पे अपना ऑर्गेनाइजेशन, अपना स्टोर या किसी भी तरह का shop या घर का लोकेशन हमें क्यों ऐड करना चाहिए, इससे हमें क्या बेनिफिट मिलेगा। सो चलिए हम समझते हैं कि google map पे जो है हमें अपने ऑर्गेनाइजेशन, स्टोर या shop का लोकेशन क्यों ऐड करना चाहिए। जब आप अपना नया स्टोर या अपना shop जो है ओपन करते हैं तो ऐसे में सभी लोगों को जो है आपके स्टोर तक आने के लिए लोकेशन पता नहीं होता है। ऐसे सिचुएशन में अगर कोई आपके स्टोर तक आना जाना चाहे तो शायद वो जो है उस स्टोर तक नहीं पहुंच सकता है, और अगर पहुंचे तो काफ़ी टाइम लग जाएगा। लेकिन अगर आप अपने स्टोर का लोकेशन google map पे ऐड करते हैं तो आपके स्टोर तक कोई भी नया आदमी google map के सहायता से जो है आसानी से पहुंच सकता है। ये सर्विस हमें बड़े शहर में जो है ज़्यादा हेल्प करता है, क्योंकि बड़े शहर में जो है आप सभी लोकेशन को नहीं जान पाते हैं। ऐसे में जो है आप google map का सहारा लेके कोई भी shop या कोई भी बिजनेस पे जो है पहुंच सकते हैं। सो चलिए हम बिना टाइम गवाए वीडियो को शुरू करते हैं और समझते हैं हम जो है अपने स्टोर को google map पे कैसे रख सकते हैं अपने बिजनेस को। सो इसके लिए सबसे पहले आपको अपने सिस्टम में जो है कोई एक ब्राउज़र ओपन कर लेना है। यहाँ से जो है हम क्रोम ब्राउज़र यूज कर रहे हैं, आप भी जो है क्रोम ब्राउज़र यूज कीजिए, आसानी होगा। उसके बाद आपको यहाँ पे सर्च करना होगा गूगल माई बिजनेस। सो यहाँ पे हमने सर्च करके पहले से रखा है गूगल माई बिजनेस का। सबसे पहला नंबर का आपको लिंक मिलेगा W W dot Google dot com और यहाँ पे आएगा गूगल माई बिजनेस। तो आपको जो है सबसे पहले इस पर आ जाना है। सो यहाँ पे चलिए हम आ चुके हैं। तो यहाँ पे आपको सबसे पहले देखिए ओवरव्यू दिखाया जाता है कि आपका क्या होगा। उसके बाद यहाँ पे आएंगे बिजनेस प्रोफाइल दिखेगा। तो यहाँ से आप चेक कर सकते हैं कि अगर आप अपने स्टोर का नाम डालते हैं तो आपका स्टोर किस तरह का दिखेगा। सारा इन्फॉर्मेशन आपको ओवरव्यू में मिल जाता है। मतलब कि google map पे आप अपना स्टोर डालने के लिए आपके पास जो है एक ईमेल अकाउंट होना चाहिए। मैं ये उम्मीद करके चलता हूँ कि आपके पास जो है एक ईमेल अकाउंट है। आगे का प्रोसेस करने के लिए आपको यहाँ पे देखिए साइन इन का ऑप्शन मिल रहा है, साइन इन पे क्लिक करेंगे तो हो सकता है कि आपको जो है अपना ईमेल आईडी से साइन इन करने का ऑप्शन, अगर आप इस सिस्टम में साइन इन नहीं किए होंगे तो आपको वो ऑप्शन मिलेगा, और अगर आप पहले से कोई ईमेल आईडी यहाँ पे साइन इन करके रखे होंगे तो डायरेक्ट आपको ये पेज जो है ओपन हो जाएगा। उसके बाद यहाँ पे आपको देखिए add your business to Google का ऑप्शन दिख रहा है, तो आपको इस पर क्लिक करना है। उसके बाद हमारे सामने देखिए एक नया सा प्रोफाइल यहाँ पे ओपन हो जाएगा। यहाँ से हमारा काम जो है शुरू हो जाता है। तो सबसे पहले आपको यहाँ पे कुछ डिटेल फिल करना होता है, जिसमें सबसे पहले आपको अपना बिजनेस का नाम देना है कि आप अपने बिजनेस का क्या नाम रखना चाहते हैं। कोई रेस्टोरेंट है, कोई अगर आपका स्टोर है तो उसका नाम यहाँ पे जो है डालेंगे। जैसे हम एक यहाँ पे स्टोर ऐड करना चाहते हैं, विवेक स्टोर करके यहाँ पे डालेंगे तो देखिए नीचे आपका आ जाएगा create a business with this name, तो आपको इस पर सिंपली सेलेक्ट कर लेना है। आपको यहाँ पे अपना कैटेगरी चूज करना है, बिजनेस कैटेगरी, कि आप जो यहाँ पे स्टोर डाल रहे हो कौन से कैटेगरी में। रेस्टोरेंट है तो रेस्टोरेंट डालेंगे, अगर आपका होम है तो होम डालेंगे। आप जिस भी तरह का कैटेगरी है वो यहाँ पे आप डालेंगे। जैसे मेरा यहाँ पे जनरल है, जनरल स्टोर, तो हम यहाँ पे जनरल स्टोर सेलेक्ट करेंगे। देन हमको यहाँ पे नेक्स्ट क्लिक करना है। सो यहाँ पे हम चलिए नेक्स्ट क्लिक करते हैं। उसके बाद यहाँ पे आपको नेक्स्ट ऑप्शन मिलता है, do you want to add a location customer can visit like a store या ऑफिस। इसका मतलब है कि आपको अपना लोकेशन कस्टमर के पास शेयर करना है या नहीं करना है, क्योंकि बहुत सारे लोग ऐसे होते हैं बस वो डाल देते हैं, उसके पास कोई प्रॉपर जो है लोकेशन नहीं होता है कि वहाँ पे जो है कस्टमर विजिट कर पाए। लेकिन अगर आप अपना स्टोर डाल रहे हैं, मतलब कि आप कोई बिजनेस है, तो ऑफकोर्स आपके पास जो है एक लोकेशन होगा। तो लोकेशन तक पहुँचने के लिए क्या आप चाहते हैं कि कस्टमर को विजिट करे उस लोकेशन पे, तो सिंपल सा है कि अगर आपका स्टोर या कुछ है तो आप यहाँ पे येस करेंगे, और अगर आपका स्टोर नहीं है, मतलब आपका कोई प्रॉपर लोकेशन नहीं है, तो आप यहाँ पे नो डालेंगे। चलिए यहाँ पे स्टोर डाल रहे हैं तो ऑफकोर्स स्टोर का एक लोकेशन होता है हर किसी के पास, तो हम यहाँ पे यस डालेंगे। देन हम यहाँ से नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे। उसके बाद आपको यहाँ पे अपना जो है एड्रेस फिल करना होता है। सबसे पहले यहाँ पे आपको तो कंट्री मिलेगा इंडिया, उसके बाद यहाँ पे अपना गली का नाम डालेंगे। उसके बाद नेक्स्ट में आपको अपना सिटी डालना है, पिन कोड डालना है, स्टेट डालना है और यहाँ से नेक्स्ट क्लिक करना है। स्टेट पे आपको चूज करने का ऑप्शन मिलता है। सो यहाँ से हम जो है अपना सारा इन्फॉर्मेशन सबसे पहले फिल करेंगे, देन हम यहाँ से नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे। उसके बाद नेक्स्ट में जो है आपको अपना लोकेशन जो है google map के थ्रू यहाँ पे चूज करना होता है। यहाँ पे देखिए जो हमारा कर्सर दिख रहा है आपको, यही लोकेशन होता है हमारा, यहाँ पे चूज करना होता है। तो map से बेटर होगा आप यहाँ पे इसे सैटेलाइट मोड कर लीजिए। सो हम यहाँ पे सैटेलाइट मोड कर लेते हैं और इसको हम जो है जूम करते हैं यहाँ से प्रॉपर, और प्रॉपर अपना लोकेशन देखने के लिए आप सिंपली इस वाले पे जो है क्लिक करेंगे। आपका प्रॉपर क्या लोकेशन है देखिए यहाँ से इसे जूम करके आप जो है सबसे पहले अपना प्रॉपर एक लोकेशन जो है सेट करेंगे। इसको जहाँ भी आप घुमाएंगे वो घूमता चला जाएगा। तो जितना भी आपको जूम होता है उतना करके एक प्रॉपर प्रॉपर आपको अपना shop या जो भी चीज़ यहाँ पे डाल रहे हैं उसका प्रॉपर लोकेशन जो है सबसे पहले सेट करना होता है। सो यहाँ पे हमने जो है अपना लोकेशन देखिए ये मैंने सेट कर दिया है। उसके बाद यहाँ पे आपको नेक्स्ट क्लिक करना है। सो यहाँ पे चलिए हम नेक्स्ट क्लिक करते हैं। सो हमको नेक्स्ट में यहाँ पे दिया है डू यू प्रोवाइड डिलीवरी या होम एंड ऑफिस विजिट, मतलब कहीं पे भी आप ऑनलाइन डिलीवरी करने जाते हैं तो उसको आप ये बता सकते हैं कि आपको जो है विजिट कहाँ करना है। सो अगर आप ये यस करना चाहते हैं तो कर सकते हैं, अदरवाइज यहाँ पे नो कर सकते हैं। हम यहाँ पे नो करके नेक्स्ट का जो प्रोसेस है हम नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे। उसके बाद आपको जो है अपना यहाँ पे कॉन्टैक्ट डिटेल जो है फिल करना होता है, जिसमें आपको सबसे पहले अपना Mobile नंबर, अगर आपके पास किसी भी तरह का यूआरएल है, वेबसाइट है, सो यहाँ पे आप डालेंगे और यहाँ पे आपको नेक्स्ट करना है। अगर मान के चलिए यहाँ पे ये इन्फॉर्मेशन नहीं डालना चाहते हैं, आप अपना फ़ोन नंबर कस्टमर को नहीं प्रोवाइड करवाना चाहते हैं, तो आप यहाँ पे ये चीज़ जो है नहीं भी फिल करेंगे, डायरेक्ट जो है आप इस पार्ट को स्किप या नेक्स्ट पे जा सकते हैं। लेकिन हमको यहाँ पे अपना डिटेल फिल करना है, सो हम यहाँ पे अपना फ़ोन नंबर और अपना एक वेबसाइट जो है सबसे पहले फिल करेंगे, देन हम नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे। देन हमको यहाँ पे नेक्स्ट ऑप्शन आता है want update and recommendation for your business on Google, मतलब किसी भी तरह का अपडेट जो है गूगल के लिए यहाँ पे, तो आपको सिंपली इसे यस करना है और यहाँ पे आपको नेक्स्ट पे क्लिक करना है। सो यहाँ पे हम यस करके नेक्स्ट पे क्लिक करते हैं। उसके बाद हमारे सामने जो है नेक्स्ट स्टेप आएगा। तो इस स्टेप को समझने के लिए आपको जो है एक चीज़ यहाँ पे मैं बता देता हूँ। तो अगर आप अपने बिजनेस को Google map पे डालना चाहते हैं तो आप जो भी अभी पीछे प्रोसेस किए हैं वो सारा जो है एक कोड के थ्रू जो है वेरीफाई होगा। तो ये कोड जो है आपके दिए हुए एड्रेस पे आएगा, वो भी 12 दिन के अंदर आपको आ जाता है, मतलब कि मान के चलिए आपको 15 दिन के अंदर आ जाता है। तो यहाँ पे आपको अपना नाम देना है कि जो भी आप यहाँ पे नीचे देखिए आपका एड्रेस, इस एड्रेस पे आएगा आपका वो कोड। तो वो कोड जो है आगे जाके वेरीफाई कराना होता है। जब आप वो कोड वेरीफाई करवा लेते हैं देन ही जो है आपका बिजनेस गूगल पे शो होगा, अदरवाइज शो नहीं होगा। तो ये जो कोड है वो आपको 12 दिन के अंदर आता है। तो यहाँ पे आप अपना कॉन्टैक्ट नेम देंगे कि जिससे कि आपको आसानी से वहाँ का जो पोस्टमैन है वो पहचान सके, ऐसा नाम दीजिए जिससे कि वो पहचान सके। सो यहाँ पे हम चलिए एक नाम डालेंगे और नेक्स्ट का जो हमारा प्रोसेस है मेल का, यहाँ पे हम मेल करेंगे। उसके बाद देखिए हमको यहाँ पे आ जाता है post card is on the way, मतलब कि आप यहाँ पे अप्लाई हो चुका है हर चीज़ आपका, और 12 दिन के अंदर आपको जो है वो एक कोड आएगा, वो कोड से आपको सबसे पहले यहाँ पे वेरीफाई कराना होगा, देन ही आपका जो बिजनेस है वो गूगल पे शो होगा। सो यहाँ से हम जो है कंटिन्यू करते हैं। आपका यहाँ पे देखिए सारा डिटेल यहाँ पे होगा, आपका यहाँ पे एड्रेस, आपका नाम। तो यहाँ से हम चलिए कंटिन्यू पे क्लिक करते हैं। उसके बाद हमको यहाँ पे अपना बिजनेस आवर चूज करना होता है कि आपका जो बिज़नेस है वो कब कब ऑन रहता है। तो जिस जिस डेट को ऑन रहता है उसे सिंपली यहाँ से जो है टिक आउट कर देंगे। जैसे हमारा मंडे को ऑन रहता है, ट्यूसडे को ऑन रहता है, वेडनेसडे को, थर्सडे को। तो इस हिसाब से यहाँ पे सबसे पहले आपको अपना बिजनेस आवर ऑन करना है और यहाँ से आपको चूज करना है कब से कब तक ऑन रहता है। सो यहाँ पे हम जो है वो टाइम यहाँ पे सबसे पहले सेलेक्ट करेंगे कि हमारा ओपनिंग टाइम क्या है और हमारा क्लोजिंग टाइम क्या है। सो हम यहाँ से जो है वो भी चूज करेंगे। उसी तरह से जो है हमें यहाँ पे अपना ओपनिंग टाइम और अपना जो क्लोजिंग टाइम है वो सारे में हम जो है चूज करेंगे। सो चलिए यहाँ पे हम पहले सारा जो है चूज कर, कर लेते हैं। अगर आप ये पार्ट को स्किप करना चाहते हैं, अगर आप यहाँ पे ओपनिंग टाइम नहीं देना चाहते हैं तो इस पार्ट को जो है स्किप कर सकते हैं। सो आप अपने हिसाब से जो है इस स्टेप को कर सकते हैं। सो यहाँ पे जो है हमने अपना ओपनिंग और अपना जो क्लोजिंग टाइम है वो ऐड कर लिया। उसके बाद यहाँ से हम नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे। सो यहाँ से चलिए हम नेक्स्ट पे क्लिक करते हैं। उसके बाद किसी भी तरह का अगर मैसेज आता है, कोई मान के चलिए आपके इस पे विजिट करता है और वो मैसेज आता है तो आप इसे एक्सेप्ट मैसेज करके यहाँ से नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे, वो आपके पास मैसेज जो है शो होगा। अगर आप अपने बिजनेस का डिस्क्रिप्शन कुछ लिखना चाहते हैं कि आप यहाँ पे क्या प्रोवाइड करवाते हैं, क्या आप जो है करते हैं, तो वो बिजनेस के लिए यहाँ पे जो है डिस्क्रिप्शन लिख सकते हैं, नहीं तो आप इस स्टेप को जो है स्किप कर सकते हैं। अगर आप किसी भी तरह का यहाँ पे फ़ोटो ऐड करना चाहते हैं अपने बिजनेस रिगार्डिंग तो ऐड अ फ़ोटो पे क्लिक करेंगे और यहाँ से जो है आपको अपना सबसे पहले फ़ोटो ड्रैग करना होगा, उसके बाद आप जो है अपलोड करेंगे। सो यहाँ पे हम इस पार्ट को जो है स्किप कर देते हैं। जो भी फ़ोटो यहाँ पे आप अपलोड करेंगे, अगर आपका कोई स्टोर सर्च करता है तो वो फ़ोटो उनके सामने जो है शो होगा। आप चाहे तो अपना प्रोडक्ट का भी फ़ोटो जो है यहाँ पे शेयर कर सकते हैं कि आप कौन-कौन से प्रोडक्ट यहाँ पे शेयर करते हैं, अगर आपका एक स्टोर है तो। चलिए हम इस पार्ट को यहाँ से स्किप करते हैं। उसके बाद देखिए हमारा जो बिजनेस प्रोफाइल है वो ऑलमोस्ट रेडी हो चुका है। यहाँ से हम कंटिन्यू पे क्लिक करेंगे। सो यहाँ पे हमारा कंटिन्यू हो गया। सो यहाँ पे आप देख सकते हैं हमारा जो Google map बिजनेस है वो यहाँ पे बन चुका है। यहाँ से गेट स्टार्ट, आपने जो भी चीज़ इन्फॉर्मेशन दिया है वो है हर इन्फॉर्मेशन जो है यहाँ पे अपलोड हो चुका है। लेकिन जब तक आप वेरिफिकेशन नहीं करवाएंगे अपने कोड के थ्रू, ये जो है Google map पे शो नहीं होगा। सो ये जो कोड है ये 12 दिन के अंदर आपके पास आएगा। मैक्सिमम हम 15 दिन का टाइम लेते हैं। सो यहाँ पे जब आपका वो कोड पहुंच जाता है तो यहाँ पे एक वेरिफिकेशन का ऑप्शन आएगा, उसके बाद वो कोड डाल के आपको वेरीफाई कराना होता है। सो हम नेक्स्ट वीडियो में बात करेंगे इस कोड को कैसे वेरीफाई करेंगे और साथ ही इसमें कुछ और भी इंफॉर्मेशन है। देखिए ये सारे जो इसमें हमको टर्म्स मिलते हैं इनके बारे में भी हम नेक्स्ट वीडियो में बात करेंगे। तब तक के लिए इतना ही। आप सीख गए होंगे कि हम जो है कैसे गूगल माई बिजनेस पे अपना अकाउंट क्रिएट करेंगे और यहाँ पे अपना हम बिजनेस ऐड करेंगे। कहीं पे भी कोई डाउट है तो आप हमसे comment करके पूछिए। ऐसी वीडियो के लिए आप हमारे चैनल के साथ जुड़ सकते हैं, सब्सक्राइब कर सकते हैं। चलिए हमें दीजिए थोड़ा सा समय, हम मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में बहुत ही जल्द।